हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज एक और वैकेंसी के बारे में जान लेते हैं और ये जो वैकेंसी निकाली गई वो निकाली गई है एनएचएम बलरामपुर। ये जो बलरामपुर हुआ है रामानुजगंज के अंदर, जो छत्तीसगढ़ के अंदर है, यहाँ से वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे अलग अलग पोस्ट है, Nursing Officer की पोस्ट अलग है, सीनियर Nursing Officer की पोस्ट अलग है एंड स्टाफ नर्स की पोस्ट यहाँ पे अलग अलग है। देख सकते हो आप यहाँ पे Nursing officer NHM and ICU के लिए वैकेंसीज निकाली गई है, सीनियर Nursing Officer एनएमएचपी के थ्रू निकाली गई है और जो स्टाफ नर्स है वो आरएनसी के थ्रू यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई है। तो यहाँ पे अलग अलग जो है वैकेंसीज निकाली गई, बहुत सारी अलग अलग वैकेंसीज है, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे nursing officer, senior nursing officer and staff nurse के बारे में। कितनी क्या सैलरी आपको मिलेगी, कितना क्या कॉन्ट्रैक्ट पीरियड यहाँ पे रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो संविदा संविदा पद पर भर्ती है तो विज्ञापन है। ये जो नोटिफिकेशन है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जो वैकेंसीज हो रही है उनके लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो कितने दिन आप यहाँ पे जॉब कर सकते हो, कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं और कितनी क्या सैलरी आपको मिलने वाली है, तो चलिए जानते हैं कंप्लीट डिटेल इस वीडियो के अंदर। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लेना, साथ ही साथ आप बेल आइकन बटन को भी जरूर दबा देना ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट अपडेट जल्दी से जल्दी मिलते रहे। चलिए जानते हैं, सबसे पहले जानते हैं लास्ट डेट क्या है। बाकी आपको ये जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम ग्रुप नर्सिंग चैलेंजर्स के अंदर। दोस्तों आपको टेलीग्राम पे जाना है और वहाँ पे आपको सर्च करना है नर्सिंग चैलेंजर्स और आपको ऐड हो जाना है। चलिए जो इसकी लास्ट डेट है वो देख लेते हैं, कौन सी वैकेंसी की कौन सी लास्ट डेट रहेगी। यहाँ पे देख सकते हो आप अंतिम तिथि लास्ट डेट कौन सी वैकेंसी की सात अप्रैल है। यहाँ पे अलग अलग आप देख सकते हो। यहाँ पे जो सीनियर Nursing Officer है, सीनियर Nursing Officer की लास्ट डेट है सात अप्रैल और जो nursing officer and staff nurse है उनकी है आठ अप्रैल। तो ये जो आप आवेदन कर रहे हो, जो आप फॉर्म फिल कर रहे हो, वो आपको कहाँ पे करना होगा, वो आपको करना होगा जिला बलरामपुर के कार्यालय एनएचएम मिशन बलरामपुर रामानुजगंज, जो रामानुजगंज के बलरामपुर है वहाँ पे आपको ऑफलाइन मोड से आपको ऑफलाइन मोड से जो है अपना फॉर्म फिल करना होगा। वहाँ पे आपको जो है फॉर्म मिल जाएगा, उसको फिलअप करना है और आपको डॉक्यूमेंट्स अटैच करके, फोटोकॉपीज आपको अटैच करके आपको वहाँ पे जमा करवा देना है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे दोस्तों मैं यही बता देता हूँ आपको। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट्स ही आवेदन कर सकते हैं। ये जो वैकेंसीज है इसके लिए सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ के जो भी स्टूडेंट्स हैं वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे जो है रिक्त पदों की जानकारी यहाँ पे अलग से दिखा रखी है, कहाँ कहाँ पे कितनी क्या है और कौन सी कैटेगरी में कितनी क्या डिवाइड कर रखी है, आपको पीडीएफ के अंदर मिल जाएगी। मैं सुपरफिशियली आपको बता देता हूँ। वेतनमान की बात करें तो जो आरबीएस के आरबीएस के यानी कि आयुष चिकित्सा अधिकारी, उसकी पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी है। यहाँ पे आप देख सकते हो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया हुआ है। लेकिन हम बात करें Nursing Officer की, तो Nursing Officer नाम तो बड़ा है लेकिन पैसा बहुत कम है। देखिए Nursing Officer एनएचएम से जो वैकेंसी निकाली गई उसके लिए सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। बीएससी नर्सिंग जिन्होंने कर रखी है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जीएनएम कोर्स जिन्होंने कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन उसके पास में रजिस्ट्रेशन कहाँ का होना चाहिए? छत्तीसगढ़ नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल उसके पास में होना चाहिए। छत्तीसगढ़ का रजिस्ट्रेशन उसके पास में होना चाहिए। और मैंने बता ही दिया आपको, छत्तीसगढ़ के ही स्टूडेंट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ऑफलाइन मेथड, जो ऑफलाइन मोड है, उससे आपको जो है फॉर्म फिल करना है। दोस्तों अलग यहाँ पे देखिए Nursing Officer की एक जो वैकेंसीज है जिसमें बीएससी नर्सिंग और जीएनएम पास आउट के लिए यहाँ पे वैकेंसी जो निकाली गई है Nursing Officer की, उसके लिए सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। लेकिन इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये भी यहाँ पे सैलरी मिलेगी, वो मिलेगी एमएससी साइकेट्रिक नर्सिंग जिन्होंने कर रखी है और साथ में उनके पास में दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए साइकेट्रिक हॉस्पिटल का, तो उनको सैलरी मिलेगी यहाँ पे इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो ये जो एमएससी नर्सिंग से अगर साइकेट्रिक कर रखी है तो वो भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, उनको अच्छी खासी यहाँ पे सैलरी मिलेगी, लेकिन उनके पास में दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सीनियर Nursing Officer में पच्चीस हज़ार रुपये भी सैलरी है और पंद्रह हज़ार रुपये भी सैलरी है। इनके लिए दोनों के लिए अलग अलग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है। देखिए यहाँ पे बीएससी नर्सिंग और जो साथ में जिन्होंने पीजी डिप्लोमा कर रखा है साइकेट्रिक नर्सिंग से, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ में दो साल का एक्सपीरियंस उनके पास में होना चाहिए, उनको पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे सीनियर Nursing Officer की पोस्ट पे। और पंद्रह हज़ार रुपये किनको मिलेंगे? जिन्होंने बीएससी नर्सिंग कर रखी है। बीएससी नर्सिंग में सीधी सी बात है, साइकेट्रिक सब्जेक्ट भी आप पढ़ते हो, तो जिन्होंने साइकेट्रिक पढ़ रखा है बीएससी नर्सिंग के अंदर, साथ में अगर आपको दो साल का एक्सपीरियंस है मेंटल हॉस्पिटल का या साइकेट्रिक हॉस्पिटल का, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पे मिलने वाले हैं। आगे देखिए स्टाफ नर्स के बारे में भी देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे स्टाफ नर्स, स्टाफ नर्स की जो वैकेंसी है लास्ट लास्ट में देखिए सोलह हज़ार रुपये आपको पर मंथ मिलने वाली है। इसके लिए बीएससी नर्सिंग या जीएनएम कैंडिडेट, जो भी बीएससी नर्सिंग पास आउट है, जो जीएनएम कैंडिडेट पास आउट है, वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे शर्त वही है, छत्तीसगढ़ का रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास में अवेलेबल होना चाहिए और छत्तीसगढ़ के आप होने चाहिए। साथ ही आपको बता दें छत्तीसगढ़ के कैंडिडेट्स ही आप जो है यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आगे देखिए आपका जो वॉक इन इंटरव्यू होगा वो होगा नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक, वो भी बलरामपुर के एनएचएम जो कार्यालय है वहाँ पे। और आपका इंटरव्यू मेथड से जो इंटरव्यू मोड है वहाँ उसी से आपका जो है सिलेक्शन हो पाएगा। चलिए जानते हैं कैसे कि आपका सिलेक्शन होगा, वो भी यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। आपका टेस्ट भी हो सकता है, आपका इंटरव्यू भी हो सकता है, आपका स्किल टेस्ट भी लिया जा सकता है। किसी भी प्रकार का आपसे जो है आपका जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो एग्ज़ाम टेस्ट से भी हो सकता है, इंटरव्यू से भी हो सकता है, या स्किल टेस्ट से भी आपका जो है परीक्षा ली जा सकती है। ओके, सोलह हज़ार रुपये या फिर सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये से ज़्यादा अगर मानदेय है तो उसके लिए छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए। ये यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। अगर सोलह हज़ार या पाँच सौ रुपये, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये से अधिक जो सैलरी की वैकेंसी है उनके लिए छत्तीसगढ़ का निवासी होना चाहिए। साथ ही छत्तीसगढ़ का मूल निवासी उपलब्ध न होने की स्थिति में अन्य राज्य के निवासियों को अवसर दिया जाएगा। सोलह हज़ार पाँच सौ से कम एकीकृत मानदेय वाले पदों हेतु जिला के उत्तीर्ण पात्र अभ्यर्थी न होने की स्थिति में संभाग स्तर पर एवं संभाग स्तर पर अभ्यर्थी नहीं होने की स्थिति में संभाग से बाहर के परंतु छत्तीसगढ़ के अभ्यर्थियों को ही चयन किया जाएगा। यानी कि जो छत्तीसगढ़ का जो संभाग है रामानुजगंज, उसके अगर विद्यार्थी नहीं मिलते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ लेंगे तो छत्तीसगढ़ के, लेकिन वो अदर संभाग के भी स्टूडेंट्स को ले सकते हैं। यहाँ पे ये साफ साफ लिखा हुआ है। आगे देखिए आयु सीमा की बात करें तो यहाँ पे 18 साल से लेकर चौंसठ साल तक के जो है इसके बीच के जो भी कैंडिडेट है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। 70 साल एमबीबीएस वालों के लिए यहाँ पे रखी गई है और जो आपकी डेट है, जो आपकी एज है वो 1 जनवरी 2021 तक जांच की जाएगी। आगे देखिए जो वैकेंसी निकाली गई उसके लिए ये संसाधन नीति 2018 के तहत जो है निकाली गई है और जो भी इसमें जो भी सूचना वगैरह होगी वो सर्वमान्य जो कार्यालय एनएचएम है रामानुजगंज जहाँ पे बलरामपुर है वहाँ की मान्य होगी। आगे देखिए चयन प्रक्रिया की बात करें तो यहाँ पे देखिए जो एक से दस नंबर की पोस्ट है, यानी कि जिस पोस्ट में एक से लेकर दस नंबर तक अगर पोस्ट है उनके लिए दस गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। और जिसमें ग्यारह से पैंतीस, ग्यारह से पचास सॉरी, और जो पैंतीस पोस्ट है वो Nursing Officer की है शायद पैंतीस से सैंतीस, आप देख लेना आगे से। जो सैंतीस पोस्ट है या पैंतीस पोस्ट है वो किस में आती है, सेकंड नंबर में। तो इसमें पाँच गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए, या फिर टेस्ट हो जाए, चाहे फिर स्किल टेस्ट हो जाए, कैसा भी हो, लेकिन इनके लिए पाँच गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। जिसमें पचास से ज़्यादा पोस्ट है उसमें तीन गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। साथ ही आपको बता दें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करने हैं। आप फॉर्म वहाँ से ले लेना और आप फिल कर देना। साथ ही आपको ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी फ़ोटोकॉपीज आपको उसके साथ में अटैच कर देनी है। टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, कॉलेज की ऑल मार्कशीट, साथ ही डिग्री आपके पास में है तो डिग्री आप लगा दीजिए, आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आप लगा दीजिए, आप जो है जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट आपको लगाना है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको लगाना है, निःशक्तता प्रमाण पत्र आपको लगाना है, अनुभव एक्सपीरियंस अगर अगर आपके पास में सर्टिफिकेट है तो आप वो भी लगा दीजिए, जीवित रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र लगा दीजिए, आवश्यक अन्य प्रमाण पत्र आपके पास में जो भी है वो भी आप लगा सकते हैं। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स है जो आपको लगाने हैं, अटैच करने हैं और आपको वहाँ पे जमा करवा देने हैं। बाकी आपको इसमें सभी डिटेल और भी मिल जाएगी। आपका जो सिलेक्शन होगा वो होगा, देखिए आपके जो भी कॉलेज में आपके जितने नंबर आए उनके हिसाब से आपको साठ परसेंट अंक दिए जाएंगे, उसके अकॉर्डिंग साठ परसेंट अंक मिलेंगे आपको। और एक्सपीरियंस के आधार पे आपको बीस नंबर मिलेंगे, बीस नंबर, पंद्रह नंबर, दस नंबर। तो ये ग्रेडिंग है, बीस नंबर तक आप यहाँ पे नंबर ले सकते हैं एक्सपीरियंस के आधार पर आपको दिए जाएंगे। बाकी आगे देखिए कौशल्य जो स्किल टेस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको बीस नंबर की होगी, तो ऐसे करके आपके हंड्रेड नंबर हो जाते हैं, उसी के आधार पर आपकी मेरिट सूची बनाई जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बिना किसी एग्जाम हो सकता है आपका टेस्ट हो सकता है या फिर इंटरव्यू हो सकता है, स्किल टेस्ट और इंटरव्यू तो आपका श्योर होगा। बीस नंबर और बीस नंबर यहाँ पे मिलेंगे और साठ नंबर जो है आपके कॉलेज की जो भी जितने भी नंबर आए उनके अकॉर्डिंग दिए जाएंगे। तो ये सिलेक्शन प्रोसेस आप देख सकते हो यहाँ पे। आगे यहाँ पे कुछ शर्तें और नियम दिए हुए हैं, आप देख लेना। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो बलरामपुर है वहाँ पर ही आपको जो है अपना फॉर्म जमा करवाना होगा। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन बलरामपुर द्वारा रजिस्ट्रेशन उपरांत प्रदाय आवेदन प्रारूप संलग्न प्रारूप में ही भरकर जमा कराना आवश्यक है। तो आपको वहीं पर जाके जो अपना फॉर्म फिल करना होगा और छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट्स ही इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। संविदा की अवधि बात करें तो जो कॉन्ट्रैक्ट पे वैकेंसी निकाली गई है वो एक साल के लिए इकतीस मार्च 2022 तक आपका कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। अगर आप अच्छा वहाँ पे जॉब करते टाइम अच्छा काम करते हो तो आपका जो है अवधि आपकी बढ़ाई जा सकती है। बाकी एक साल का यहाँ पे आपको जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे लिया जा रहा है तो एक साल के लिए आप यहाँ पे जॉब कर सकते हो। बाकी इसमें कुछ और भी नियम और शर्तें हैं जो आप देख लेना इस पीडीएफ के अंदर। आवेदन शुल्क की बात करें तो यहाँ पे देखिए पच्चीस हज़ार से अगर कम सैलरी की जो भी वैकेंसीज है उनके लिए यहाँ पे अलग अलग कैटेगरीज दे रखी है और कितनी क्या फीस है ये भी यहाँ पे अलग से मेंशन कर रखी है। ये आपको वहाँ पे देनी होगी, पे करनी होगी। और जिसमें पच्चीस हज़ार से अबव सैलरी है उनके लिए कितनी क्या है और कैटेगरीज आप यहाँ पे देख लीजिए। तो ये फ्रेंड्स ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। साथ ही देखिए आप जब वहाँ पे जाते हैं वॉक इन इंटरव्यू, जब इंटरव्यू के लिए वहाँ पे आप जाते हैं तो समस्त अभ्यर्थियों अभिभावकों को मास्क लगाना अनिवार्य है। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग की पालना और दो गज की दूरी का पालना करना आवश्यक है। तो दोस्तों आप वहाँ पे जो है अपना फॉर्म भर सकते हो, ये आपको फॉलो करने हैं, सोशल डिस्टेंसिंग भी आपको बनाए रखनी है। तो फ्रेंड्स ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन वैकेंसी की। तो जो भी छत्तीसगढ़ के कैंडिडेट है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.